मैं हूँ Detective Conan, yeah.
ये एपिसोड में after a case Ran Kudo और सभी कार में ट्रैवल करते हैं। कोगोरो खेता है कि कुडो कहाँ से आ गया। heiji भी कंफ्यूज होता है कि कुडो खाना से आया। तभी रैन सोचती है कि वो कुडो से कुछ पूछना छठी है। रोड पे इंस्पेक्टर सतो और तकागी मिलते हैं। साटाओ खेती है कि वो जल्दी में है, उसका ड्राइवर ड्रॉप कर देगा। इंस्पेक्टर कहता है कि वो इंस्पेक्टर से ज्यादा ड्राइवर बन गया है। दो सतो और टाकागाई बाय बोल के चले जाते हैं। heiji और कोगोरो कुडो के बीएरी में बात करने के टाइम पे तभी एक कार स्पीडिंग करते रोड के रेलिंग को टकराती है। दो कोगोरो और heiji ड्राइवर देखते हैं, दो स्पीडिंग व्हाइट कार का ड्राइवर बेहोश रहता है। तभी कुडो कोगरू को खेता है, हमारी कार को फ्रंट में ली जेक स्पीडिंग कार को रोक सकते हैं। कोगोरू स्पीडिंग कार को रोकता है एंड एक लेडी अपने कार से ड्राइवर के पास जाती। दो heiji और कुडो खेते हैं कि उसे मत टच करो। कुडो एंड heiji खेते की ड्राइवर की रोड पे स्पीडिंग के वक्त में डेथ होगी है और बॉडी पे स्ट्रैंगल करने के मार्क्स है। नेक्स्ट एपिसोड में कोगोरो सातो और तकागी को कॉल करके इन्फॉर्म करता है एंड तकागी क्वेश्चन करता है कि क्या कल्प्रिट स्पीडिंग कार में था। कोगरू खेता है कि स्ट्रैंगली सिर्फ ड्राइवर था जिसके डेथ हुई है। तकागी खेता है कोई विक्टिम को कैसे स्ट्रैंगल कर सकता है। काजुहा खेती है कि heiji ने बत्या की विक्टिम की बॉडी वॉर्म थी, मतलब death within time of minutes में हुआ है और कल्प्रिट कार के नजदीक ही होगा। रैन खेती है कि कुडो ने खा है कि टोल गेट क्लोज करने से कैट एल को पकड़ सकते हैं। तकागी कहता है कि 100 से भी ज्यादा कार टोल गेट पे है, इसमें से क्यों कल्प्रिट होगा। इंस्पेक्टर सतो खेती है कि हमारे साथ डूडू हाई स्कूल डिटेक्टिव्स है, देखने ये है कि वो आईएससी कैसे सॉल्व करेंगे। तभी कुडो कहता है कि सिर्फ थ्री सस्पेक्ट के कार है। तकागी सवाल करता है कि किसे। दो कुडो खेता है कि ऑब्वियस है कि विक्टिम को स्ट्रैंगल किया गया है जब कार रोड में चल रहती। दो heiji खेता है कि कल्प्रिट विक्टिम के कार के पास होगा जब कार चल रही थी एंड कुछ किया होगा कि विक्टिम की डेथ हो जाए। कुडो खेता है कि कैट एल ने फेले प्लान करके विक्टिम के कार के साथ टाइमिंग फ्री वे टिकट कार्रवाई होगी। सतो खेती है कि अब टिकट देखने का नहीं, इंटरचेंज में एक्सेट्रा इलेक्ट्रिक टोल कलेक्शन होता है, दो टिकट देखने की जरूरत एन ए आई होती, लेकिन heiji खेता है कि जो विक्टिम ने इंटरचेंज सेम यूज किया है, जो कोगोरो की कार सेम इंटरचेंज से पास होवी है, क्योंकि मशीन आउट ऑफ ऑर्डर थी। कोगोरो ने एक्सेट्रा टिकट कली थी, दो सभी वीओ इंटरचेंज जेन वेल ने टिकट ली होगी। heiji खेता है कि उन्होंने विक्टिम की टिकट चेक की थी कि हो पता चल कि विक्टिम एथ ओ वन घंटा फेले टोल से निकला था, लेकिन वो और सस्पेक्ट्स भी शायद वो पार्किंग एरिया में कहना खा एन ई द या ब्रेक ले रहता होंगे। कुडो खेता है सिर्फ तीन कार विक्टिम के कार पास ड्राइव किया है।
सभी तीन कार वालों ने वन आवर का विक्टिम की तरह ब्रेक लिया है, जो अजीब हाउ कोइंसिडेंस है। कुडो कहता है कि इन्वेस्टिगेशन करें, यहाँ से वन किलोमीटर पर विक्टिम की कार है। एंड सभी जाते हैं कि सस्पेक्ट को क्वेश्चन करने के लिए। काजुहा खेती है कि कुडो ने क्यों heiji की कैप फेनी है। रैन पूछती है कि क्या शिंची को कैप्स पहनना पसंद है। कुडो हाँ खेता है विथ हेस्टिशन लुक। कुडो खेता है कि वो अपनी इमेज चेंज कर रहा है। heiji मान में खेता है, शिंची दो ब्लैक ऑर्गेनाइजेशन मेंबर्स से बाँच रहा है, जो कुडो के पेच पदे हैं। एंड समझेतिन है कि कुडो की डेथ हो गई है। और सोचता है कि कुडो कब तक कुडो बनके रहेगा ये बार, और ड्रग असर कब तक रहे जिए। हैब्रा एंड डॉक्टर अगासा अपनी कार में कुडो को फॉलो एंड ऑब्जर्व करते रहते हैं। लेडी सुपेक्ट खेती है कि विक्टिम उसका बॉयफ्रेंड है और वो साथ में कार्स लेके ड्राइव पे निकले थे और विक्टिम के खेने ओ यार उसने वन आवर का ब्रेक लिया और वो खेहे राह था कि उसे अचकनाक नींद आ रही थी इसलिए उसने ब्रेक लिया। और ब्रेक टाइम पे वो रेस्टोरेंट में थी। दूसरे सस्पेक्ट खेता है कि वो रेस्ट रूम यूज करने के लिए पार्किंग में ब्रेक लिया था और कहता है कि वो विक्टिम को नहीं जानता। बट लेडी सस्पेक्ट कहती है कि वो दूसरा सस्पेक्ट विक्टिम को जानता है और थर्ड सस्पेक्ट भी जानता है, क्योंकि थर्ड सस्पेक्ट टीम लीड है स्ट्रीट रेसिंग का एंड उनके एक टीम मेंबर का फादर दूसरा सस्पेक्ट है। एंड थर्ड सुपेक्ट कार पास में चल रहता क्योंकि वो विक्टिम का कार रेस में राइवल था, दो वो विक्टिम को रेस करने के लिए इंसिस्ट कर रहा था। थर्ड सस्पेक्ट कहता है कि विक्टिम उसका हिंट रेसिंग नहीं लिया और विक्टिम के कार सामने चला गया। लेडी सस्पेक्ट कहती है कि दूसरा सस्पेक्ट ने विक्टिम के कार के पीछे से हॉर्न साउंड कर रहा था। दूसरा सस्पेक्ट एक्सप्लेन करता है कि विक्टिम ने अचानक कार को स्लो की थी, दाउस की कार विक्टिम के कार सा टकराना जाए इसलिए वो हॉर्न कर रहा था। कहता है कि विक्टिम ने पासिंग लाने से ओवरटेक नहीं किया बट रेल अगेंस्ट कार चला रहता तो कोगोरो खेता है, तभी उसने एक्सीडेंट हाइन सा बचा लिया। दो काजुहा खेती है कि कुडो ने बत्या इसलिए कोगोरो ने विक्टिम की कार को बचा लिया। इंस्पेक्टर सतो खेती है कि किसने बॉडी को फर्स्ट फाइंड किया। दो कुडो और heiji कहते हैं कि लेडी सस्पेक्ट ने बॉडी को फर्स्ट फाइंड किया था। तभी इंस्पेक्टर सतो सभी डिटेक्टिव को विक्टिम के कार के पास चलने को कहती है। दो रैन को कुडो जब फर्स्ट टाइम डिसअपियर हुआ था वो याद आता है। दो रैन कुडो ये बार रोक लेती है और कहती है कि उसे कुछ पूछना है। दो कुडो कहता है मैं डिटेक्टिव हूँ, मेरी डिडक्शन अनुसार मुझे पता कि तुम क्या पूछना चाहती और मैं भी कुछ भी पूछना चाहता हूँ। तब हाँ heiji कहता है कि ये क्या लोवे डवी स्टफ कर रहे हो। कुडो कहता है ऐसा कुछ नहीं। heiji कहता है कि चलो फिर चाटे हैं। काजुहा कहती है कि शिनिची वास आने पर यूज पूछ लेना। इन्वेस्टिगेशन पे कुडो कहता है कि कार की विंडो के एज पर कुछ स्ट्राइक्स है, ये अजीब है।
कोगोरो खेता है कि ये कार की विंडो क्यों फुल ओपन है। इंस्पेक्टर सतो खेती है कि विक्टिम हैवी स्मोकर है, इसलिए शायद। कोगोरो खेता है कि विक्टिम दो फ्री वे एम ए आई कार चला रहता, दो हाफ विंडो खोलना दो भी चल जाता और स्मोक बाहर चली जाती। कोगोरो कार विंडो को अपर करता है, दो सभी देखते हैं कि कार विंडो की डाउन साइड में टू होल्स बेन हुए हैं दो। कुडो और heiji का माइंड क्लिक होता है और उनको ट्रिक पाताचा एल है। तभी heiji खेता है कि कुडो तुम इतना क्यों स्वेट कर रहे हो। हैबरा खेती है कि एंटी एपोटॉक्सिन असर कैथम होने वाला होगा एंड कुडो को साइड इफेक्ट शुरू होते हैं। इंस्पेक्टर सतो खेती है कि वो डॉक्टर बुले कुडो के चेकअप के लिए, बट कुडो खेता है कि फले वो मिस्ट्री को सॉल्व करेगा। सतो सस्पेक्ट्स को बोलाती है डॉट और कजुया खेती है कि हमें भी चलना चाहिए। रैन खेती है को वाहन पर वेट करेजी, बट काजुहा रैन को ड्रैग करते हुए ले जाती है। ये हैबरा देख लेती है। सस्पेक्ट खेते हैं कि मूविंग कार पे मर्डर किसे हो सकता है, दो heiji खेता है कि ये पॉसिबल है और कैट एल की ट्रिक को एक्सप्लेन करता है कि जो होल्स कार विंडो के बॉटम पे है उसमें स्ट्रिंग को उसे करके ड्राइवर के सीट से विक्टिम के नेक से पास किया है और टाई किया कि जब ड्राइवर पावर विंडो को ओपन करेगा तो वो स्ट्रिंग से स्ट्रैंगल हुआ है। ड्राइवर के पास पावर बटन क्लिक करने पर वो फुली ओपन होन तक नहीं रुके जी ए और विक्टिम स्ट्रिंग के स्ट्रैगलिंग के वजह से डेथ हुई है। सस्पेक्ट खेतिन है कि विक्टिम ने विंडो क्यों ओपन की होगी। दो heiji खेता अहे किसी सस्पेक्ट के वजह से विक्टिम ने विंडो ओपन की होगी। थर्ड सस्पेक्ट खेता है कि उसने सिर्फ विक्टिम को ओवरटेक किया था। डॉट दूसरा सस्पेक्ट खेता है कि उसने सिर्फ हॉर्न किया था। लेडी सस्पेक्ट खेती है कि उसने कुछ नहीं किया, बट heiji खेता है कि वो विक्टिम के कार के स्पीड से मैच करके कार चला रही थी और के फेले लेडी सस्पेक्ट ने कार को स्लो किया, इसलिए विक्टिम ने पासिंग लेन से लेडी सस्पेक्ट के कार के अलोंग साइड आ गया। लेडी सस्पेक्ट कहती है कि उसने विक्टिम से शाउट करके नहीं बात की, वरना दूसरा सूस पीईसीटी को पता चलता कि विक्टिम के कार के पीछे ड्राइव कर रहा था। heiji कहता है कि लेडी सस्पेक्ट शाउट करना प्रिटेंड किया और विक्टिम ने लेडी सस्पेक्ट को जो उसकी गर्लफ्रेंड है उसे सुने के लिए विंडो को ओपन किया और लेडी सूस पीईसीटी ने कार के विंडो में होल्स बाये और क्यूनी की विक्टिम स्मोकर दैट हो उसने top of window lower down किया था और यूज वो होल्स नहीं नजर आए। Lady suspect N E parking के ब्रेक में विक्टिम को बेहोश करके ये होल्स और स्ट्रिंग एडजस्ट किए होंगे और वही फैली थी जिसने विक्टिम के बॉडी के पास गई और स्ट्रिंग वाहन से हटा दिया और वो उसके पास हाई होगा।
और क्लोरोफॉर्म बेहोश करने के लिए और अमोनिया को उसे किया होगा जगने के लिए जो लेडी सस्पेक्ट के कार सा अभी भी होगा। लेडी सस्पेक्ट कॉन्फ्रंट करती है कि उसने ये किया और कहती है कि उसने उसके फ्रेंड को रेस करने के लिए प्रोवोक, वो भी जब रेन और स्टॉर्म आ रहा था उसके फ्रेंड की डेथ होगी, इसलिए उसने ये प्लान किया। सभी कहते हैं कि विक्टिम ने प्रोवोक किया दैट हो वो भी डेंजर आ सकता था। तभी कुडो कहता है कि विक्टिम फुल ऑफ रिग्रेट था क्योंकि वो हैवी स्मोकर था, उसने सिगरेट को डैश ब्रॉड में प्लेस किया दैट हो जब उसने लीन फ्रंट किया डैश ब्रॉड की तरफ लाइटर एंड सिगरेट लेने के लिए दो विक्टिम को पता चल गया होगा कि वो उसकी नेक स्ट्रिंग से टाई की गई है। लेडी सस्पेक्ट कहती है कि फिर उसने क्यों स्ट्रिंग लाइन को कट नहीं किया। डॉट कुडो कहता है कि विक्टिम पता होने पर भी वो कूद मात्रना चाहता था कि वो एक फ्रेंड की डेथ का रीजन बना और ये अनफॉरगिवेबल है, इसलिए उसने ये चॉइस किया कि वो मार जाए। तभी कुडो को साइड इफेक्ट होता है, दो सभी एम्बुलेंस को कॉल करने के लिए कहते हैं, लेकिन कुडो और heiji मना करते हैं। बट रैन आती है, दो कहती है हॉस्पिटल जेन की लिया एंड काजुहा heiji को out of the picture drag करती है एंड रैन बेहोश हो जाती है। दो नेक्स्ट में पता चलता है कि कुडो कोनन में श्रिंक हो गया है एंड कोनन रैन को जागाता है एंड उसके हाथ को चोदने के लिए कहता है। रैन को याद आता है कि उसने बेहोश होने से पहले कुडो को हाथ पकड़ा था। डॉक्टर अगासा कहता है कुडो ने तुम्हें कैरी करके कार में बताया और वो तुम्हारे साथ में ही था। रैन पूछी है कि कुडो खाना है, दो अगासा कहता है को और एक केस को सॉल्व करने के लिए चला गए। रैन कहती है कि वो मेरा हाथ छोड़कर राइज एच आई आई चला गया, वो डिडक्शन का फ्रीक प्रिंस है। कोनन सारकास्टिकली मान मैं फ्रीक प्रिंस को रिपीट करते हुए स्माइल करता है। एंड रैन कहती है कि कुडो ने दो प्रॉमिस किया था कि वो मेरा हाथ नहीं छोड़े जिए और अपसेट होती है। हैब्रा फ्लैशबैक दिखाती है कि उसने वॉच से रैन बेहोश किया था और कोनैन ने स्वेटर इस तरह पिन से फोल्ड किया कि रैन का हाथ ना शूट टी ए आई। एपिसोड 523।